Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में मैं करने वाली हूँ product review. तो आज मैं review करने वाली हूँ आप लोगों के साथ Garnier fructis का नरिशिंग बनाना hair food का ये shampoo as well as hair mask. तो ये फुल डिटेल्ड वीडियो होने वाला है। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि जितने भी यूट्यूबर्स ने अभी तक वीडियो अपलोड किया है they all are straight hair types and I have curly hair. So इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि ये वाला प्रोडक्ट आपके curly hair अगर है तो उस पर किस तरीके से वर्क करता है, एज वेल एज मैं साथ में आप लोगों को टेक्सचर भी शो करूंगी। फुल डिटेल वीडियो होने वाला है। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। साथ ही अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में एक बेल आइकन होगा उसको हिट कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं एवरी डे वीडियो अपलोड करती हूं, तो इनकेस अगर आपसे मिस आउट हो सकता हो जाता है तो आप मेरे चैनल पे विजिट करके चेकआउट कर सकते हैं। So without wasting time let's begin the video. So the brand was kind enough to send me these products. तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि इसमें जो मुझे वेरिएंट रिसीव हुआ है that is nourishing banana hair food. So आप लोगों को पता होगा कि curly hair बहुत ही ज़्यादा dry frizzy होते हैं and they are hungry for you know nutritions and साथ ही बिल्कुल शाइन नहीं होती है, डलनेस नहीं होती, तो उसके लिए banana is a great ingredient. So starting with the packaging, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल बनाना का you know like yellow colour होता है, तो उसी तरह का थीम में इन्होंने ये वाला लाइक पैकेजिंग रेडी किया है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है एंड थोड़ा सा फ्रूटी काइंड ऑफ इसका लाइक मुझे आ, इसका पैकेजिंग लगता है जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। और यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है that this is vegan free और इसका जो पैकेजिंग है this is recyclable और साथ ही इस वाले प्रोडक्ट में आपको कोई भी सिलिकॉन नहीं मिलेगा। तो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि आजकल के कंज्यूमर्स को बहुत अच्छी तरीके से पता है कि उनके लिए क्या you know ingredient सही है और क्या इंग्रेडिएंट गलत है। तो बहुत ही अच्छी बात है कि यहाँ पे इन्होंने सब कुछ मेंशन कर दिया है। एंड आपको यहाँ पे एक फ्लिप साउंड वाला इस तरीके का कैप मिलेगा जो कि बिल्कुल भी लूज नहीं है, तो ये बिल्कुल ट्रैवल फ्रेंडली, आप इसको लेकर के इजीली ट्रैवल कर सकते हैं और एक टिक साउंड के साथ ये क्लोज होता है। तो पैकेजिंग उसकी मुझे इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। उसके बाद बात कर लेते हैं hair mask की पैकेजिंग की। तो आप देख सकते हैं कि this is a huge tub of hair mask जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव अगेन लग रहा है। यहाँ पे भी इन्होंने मेंशन किया that this is for dry hair, साथ ही ये वीगन फ्री है, this is also paraben and silicone free and इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलरेंट ऐड नहीं है, विच इज़ ग्रेट। और यहाँ पे बाकी सारी you know details mention की हुई है। ये भी रिसाइकलेबल लाइक इसका पैकेजिंग है। नाउ अंदर से मैं आपको दिखा देती हूँ कुछ इस तरीके का इसका लाइक पैकेजिंग है। तो ओवरऑल टब है, तो बहुत लोगों को टेंशन हो जाती है कि इस तरीके की जो पैकेजिंग होती है जो कि इस तरह से डायरेक्टली ओपन होते हैं, कहीं उनका जो प्रोडक्ट है वो लीक ना हो जाए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि इसका जो लाइक कैप है ना ये बहुत अच्छी तरीके से क्लोज होता है। So overall I am happy with the packaging. Now let's talk about the texture of the product. तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ इस shampoo का टेक्सचर टेक्सचर शो कर रही हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जैसे ही आप इसको अपने हैंड पे लेंगे ना तो ये एक क्लियर जेल के फॉर्म में बाहर आएगा एंड जैसे ही आप इसको रिंस करना स्टार्ट करेंगे अपने hair पे तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये ना मतलब इसमें फोम आने लगेगा और ये लेदर होने लगेगा और बहुत ही सिमिलर है इसका टेक्सचर लाइक बनाना। मुझे तो बिलीव ही नहीं हो रहा था कि मैंने कोई लाइक shampoo अप्लाई किया है मेरे hair hair पे। इतना ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा था एंड बिल्कुल बनाना वाला फील दे रहा था, बिल्कुल उसी की तरह लेदर हो रहा था। प्लस इसकी जो स्मेल है ना बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही मेस्मराइजिंग है, ऐसा लगेगा कि आप इसको खा जाएं, इतना ज़्यादा इसका अट्रैक्टिव स्मेल है। और इसमें थोड़ा सा हिंट ऑफ बनाना मिल जाता है जो कि मुझे बेहद पसंद आया। थोड़ा सा फ्रूटी काइंड ऑफ इसका स्मेल है विच इज़ वेरी स्वीट, काफ़ी अच्छा लगा मुझे। अगर इस वाले hair mask के टेक्सचर की बात करूं तो बहुत ही सॉफ्ट सा टेक्सचर है, बिल्कुल लाइट माइल्ड सा टेक्सचर है और इवनली पूरे hair पे स्प्रेड हो रहा था। अगेन इसका जो स्मेल है that is very similar to shampoo, थोड़ा सा sweet banana with a hint of banana और थोड़ा सा फ्रूटी काइंड ऑफ फ्रेगनेंस है जो कि बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। एंड इतने इवनली ये मेरे hair पे स्प्रेड हो रहा था ना कि मतलब बहुत ही लाइट वेट था। कई सारे ऐसे conditioners होते हैं जिनका टेक्सचर बहुत ज़्यादा थिन होता है, बट इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा थिक था। इस रेंज में टोटल Garnier ने फोर डिफरेंट वेरिएंट्स लॉन्च किए हैं। तो ये बनाना वेरिएंट आपके लिए तभी अच्छा है अगर आपके बहुत ही डल एंड dry से hair है, बहुत ही frizzy है, साथ ही पोल्यूशन की वजह से अगर आपकी hair की क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है एंड एकदम you know broom kind of आपको फील आ रहा है, आपको लग ही नहीं रहा कि आप अपने hair में लाइक कोम कर रहे हैं या फिर हाथ चला रहे हैं, तो ये वाला जो nourishing shampoo and hair mask है ये बिल्कुल उसी तरीके के hair टाइप्स के लिए है। So let's talk about the pricing of the product. तो ये वाला जो shampoo है this retails for five five forty nine rupees and ये जो hair mask है ना इसका प्राइस है, let me just see, so this retails for seven twenty five rupees, जिसमें आपको ह्यूज क्वांटिटी मिल जाएगी। इसमें आपको थ्री नाइन्टी एम एल की क्वांटिटी मिल रही है एंड इस वाले shampoo में आपको फाइव फोर्टी नाइन रुपीज़ में थ्री फिफ्टी एम एल की क्वांटिटी मिल रही है, which is kind of decent. Now आप लोगों को पता होगा कि जब भी कोई भी you know shampoo और conditioner को कोई भी review करता है तो तुरंत वो लोग इंस्टेंटली अपने hair को वॉश करके शेयर कर देते हैं, बट मैंने ऐसा नहीं किया है। मैंने अपने hair को वॉश किया है इस वाले shampoo से एंड इस वाले hair mask को अपने hair पे यूज़ किया है। नाउ curly hair की प्रॉपर्टी मैं थोड़ा सा आप लोगों को you know short में बता देती हूँ कि इंस्टेंटली एक दो दिन में ना आपको आपके hair पे कर्ल्स विजिबल होंगे, नरिशमेंट दिखेगी, शाइन दिखेगी, बट उसके बाद शाइन जो है ना फेड हो जाती है, मतलब चली जाती है एंड hair जो है वो रफ होना स्टार्ट हो, हो जाती है। But it's been five days जब से मैंने hair को वॉश किया है एंड that's why आज मैंने कोई भी पोनी टेल लाइक नहीं बांधा है, ना ही मैंने कोई हेयर स्टाइल की है, क्योंकि मुझे इस वीडियो में शो करना था कि आफ्टर फाइव डेज मेरे hair अभी कैसे हैं। So let me show you. So it's been five days and still I have shine in my hair. आपको दिख रहा होगा मेरे hair की कर्ल्स बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई है। ऑल्दो आप लोगों को पता है कि curly hair को अगर आप थोड़ा सा भी डिज़ाइन करेंगे या फिर बाहर जाएंगे तो कर्ल्स बिल्कुल बिखरने लगते हैं, बट मेरे कर्ल्स अभी भी इंटैक्ट हैं and you can see this shine जो मेरे hair पे अभी भी आप लोगों को दिख रहा होगा। प्लस मेरा hair बहुत ज़्यादा हेल्दी लग रहा है एंड लग रहा है कि मैंने जस्ट इसे आज ही वॉश किया है, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी सा you know मेरा hair हो गया है।
I felt so good after using these products के लाइक लाइक मुझे लग ही नहीं रहा है कि मैंने uh, कुछ नहीं करवाया है। I am feeling like मैंने स्पा में कोई ट्रीटमेंट लिया है। आप देख सकते हैं मेरे hair की क्वालिटी किस तरीके की है। मैं आपको पास से भी शो कर दे रही हूँ। तो बिल्कुल भी dry नहीं लग रहे and just see the bounce. So ये बाउंस है, अभी भी बाउंस जो है वो मेंटेन्ड, आप कर्ल्स ये सारे देख सकते हैं कि अभी भी ये बाउंसी हैं। तो बहुत ही अच्छी तरीके से ये curly hair पे भी वर्क करता है। hair नाउ आप लोगों को पता है कि shampoo को किस तरीके से यूज़ किया जाता है। ऑब्वियसली इसके लिए कोई अलग से ट्यूटोरियल नहीं है, बट hair mask जो है मार्केट में काफ़ी नया है। बहुत सारे लोगों को अभी तक hair mask को यूज़ करना नहीं आता है। तो सबसे अच्छी बात तो ये है कि इस वाले hair mask को आप थ्री डिफरेंट टाइप से यूज़ कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे इन्होंने ये मेंशन भी किया हुआ है कि आपको किस तरीके से यूज़ करना है। सो, इसका जो फर्स्ट तरीका है दैट इज़ कि आप इसको एज अ conditioner यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आपने hair को वॉश किया तो आपको इसको conditioner की तरह अपने hair लेंथ पे अप्लाई करके जस्ट एक दो मिनट के लिए छोड़ देना है एंड देन वॉश कर लेना है। This is the first you know type कि आप इसको आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड, आप इसको एज अ मास्क यूज़ कर सकते हैं। ना आपने जो है अपने hair पे shampoo अप्लाई कर लिया एंड देन आपने conditioner भी अप्लाई कर लिया, उसको वॉश कर लिया। उसके बाद आप इसको एज अ मास्क अपने hair लेंथ पे अप्लाई कर सकते हैं एंड आप इसको at least five to ten minutes के लिए छोड़ दीजिए। यहाँ पे एज सच इन्होंने लिखा नहीं कि आप इसको टेन मिनट्स के लिए छोड़ दीजिए, बट मैं ऐसा बोल रही हूँ कि अगर आप इसको मास्क की तरह यूज़ कर रहे हैं आफ्टर shampoo एंड conditioner तो आप इसको टेन मिनट्स के लिए अपने hair पे छोड़ करके उसके बाद इसको वॉश ऑफ कर लीजिए कंप्लीटली। थर्ड जो इसका तरीका है दैट इज़ कि आपने hair को अच्छी तरह से वॉश कर लिया एंड आपने shampoo conditioner सब कुछ यूज़ कर लिया, उसके बाद आप इस वाले क्रीम को as a leave in cream भी यूज़ कर सकते हैं। आप लोगों को पता होगा कि लीव इन क्रीम्स जो मार्केट में आते हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, तो आप इसको as a leave in cream भी यूज़ कर सकते हैं। आपने hair को वॉश कर लिया एंड आप वेट hair में ही इसको अपने hair लेंथ पे अप्लाई करेंगे एंड आप इसको छोड़ देंगे। मैंने इसको अपने hair लेंथ पे इस बार अप्लाई करके छोड़ दिया है एंड यू कैन सी कि अभी भी मेरे hair जो है ना ग्लो कर रहे हैं, मतलब shiny लग रहे हैं। आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। इनकेस अगर आपकी कोई भी क्वेरी है इस वाले प्रोडक्ट से रिलेटेड तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो यस, आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.